Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज की जो वीडियो है, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि Board exam में science के पेपर में क्या तीन गलतियां आपको नहीं करनी है। जी हां दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि क्या तीन गलतियां हैं जो कि आपके बोर्ड के पेपर में नहीं करनी है। ज़्यादातर स्टूडेंट science के पेपर में यह तीन गलतियां कर देते हैं। तो आप जो है कि इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, और अगर आप इस वीडियो को लास्ट तक देख लेते हैं और जो गलतियां मैं बताऊंगा वह गलतियां आप Board exam में science के पेपर में नहीं करते हैं तो इतना गारंटी है कि आप science के पेपर में बहुत ही अच्छा स्कोर करेंगे। आप science के पेपर में 90% से भी ज़्यादा अंक ला सकते हैं। तो इसलिए आप इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखिएगा। चलिए फ्रेंड्स, इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही में बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए, जिससे कि मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो आप तक उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच जाए। तो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं कि science के पेपर में क्या तीन गलतियां आपको नहीं करनी है। तो फ्रेंड देखिए, जो पहली गलती आपको नहीं करनी है वह है पैसा रखना। जी हाँ दोस्तों, बहुत से स्टूडेंट क्या करते हैं कि जब उनका Board exam का पेपर खराब जाता है, science का पेपर खराब जाता है, तो उसमें जो है कि कॉपी में बीच में पैसा लगा देते हैं। तो ऐसा काम आपको नहीं करना है। आपको Board exam की कॉपी में पैसा नहीं रखना है, क्योंकि इस बार जो है कि इस पर सख्त कार्रवाई होगी। अगर कोई भी जो है कि पैसा रखते वक्त पकड़ा गया या जब आपकी कॉपी को चेक किया जाएगा वहां पर अगर पैसा रख निकलेगा तो आपका कॉपी का मूल्यांकन रोक दिया जाएगा और आपको जो है कि फेल भी किया जा सकता है। तो इसलिए आपको यह काम नहीं करना है, अपनी कॉपी में पैसा नहीं रखना है। ऐसी गलती जो है कि आपको नहीं करना है। और दूसरी चीज यह है कि आपको यह गलती नहीं करनी है कि गाना लिखना। जी हाँ दोस्तों, बहुत से स्टूडेंट क्या करते हैं कि जब उनको क्वेश्चंस का आंसर नहीं आता है तो वह जो है कि उस आंसर के रूप में गाना लिख देते हैं। किसी स्टोरी, कोई स्टोरी रहेगा तो वह लिख देंगे, कोई मूवी की स्टोरी लिख देंगे। तो ऐसा काम आपको नहीं करना है। अगर क्वेश्चंस का आंसर नहीं आ रहा है तो आप जो है कि उसके आसपास की चीजों को लिखिए। हमने इस पर भी वीडियो बनाया है कि कैसे जो है कि आपको क्वेश्चंस का आंसर नहीं आ रहा है तो आपको उसका आंसर लिखना है। तो आप वह वीडियो देख लीजिए और जो है कि आपको उसी के आसपास की चीजें लिखना है, आपको गाना वगैरह नहीं लिखना है, क्योंकि अगर आप यह सब चीजें लिखेंगे तो आपका एग्जामिनर की नजर तुरंत पड़ेगी और वह उसको पूरी तरह से गलत काट देगा और आपको वहां पर 0 नंबर देगा। तो ऐसा काम आपको नहीं करना है। और उसके बाद तीसरा जो काम आपको नहीं करना वह है नंबर लिखना। जी हाँ दोस्तों, बहुत से लोग क्या करते हैं कि अपना फोन नंबर वगैरह लिख देते हैं बीच में, लास्ट में जब कॉपी खत्म होती है, आंसर खत्म होता है लिख करके, तो वहां पर जो है कि अपना फोन नंबर वगैरह लिख देते हैं। तो ऐसा काम आपको नहीं करना है। आपको जो है कि सिर्फ क्वेश्चंस का आंसर देना है, उसके अलावा बाहरी चीज आपको कुछ भी नहीं करनी है। तो यह तीन गलतियां आपको नहीं करनी अगर आपका Board exam के science का पेपर है। और फ्रेंड्स, एक चीज और आपको नहीं करना है, वह है हैंडराइटिंग। जी हाँ दोस्तों, हैंडराइटिंग को सुधार करके आपको लिखना है। हैंडराइटिंग आपको बेकार नहीं लिखना है, क्योंकि हैंडराइटिंग अगर बेकार रहेगी तो जब एग्जामिनर आपकी कॉपी को चेक करेगा तो वहां पर उसको चीजों को समझने में दिक्कत होगी और वहां पर अगर उसको चीज़ों को समझने में दिक्कत होगी तो वहां पर भी आपके नंबर कट सकते हैं। तो इसलिए हैंड राइटिंग को आपको इम्प्रूव करके लिखना है, थोड़ा सा समय लेकर के लिखिए, लेकिन हैंड राइटिंग को अच्छे से लिखिए। तो फ्रेंड्स यह 3-4 गलतियां हैं जो कि आपके Board exam में science के पेपर में नहीं करनी है। अगर यह गलतियां आप अपने Board exam के science के पेपर में करेंगे तो वहां पर जो है कि आपके फेल होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। तो इसलिए फ्रेंड्स आपको यह सब गलतियां नहीं करनी है। इसलिए फ्रेंड्स मिलते हैं अगली एक नई वीडियो में। अगर यह वीडियो आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। चलिए मिलते हैं अगली एक नई वीडियो में।